अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel cook with Kafiya. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू और गोभी की बहुत ज़्यादा मज़ेदार Recipe, जिसको आप बनाएंगे तो बहुत ही मज़े की लगेगी खाने में। और ये बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार होती है। और इसको आप पराठों के रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़े की लगती है इनके साथ, या चावल के साथ sukhi sabzi के तौर पे भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी Recipe. तो यहाँ पर मैंने गोभी ले ली है, इसको मैंने काट लिया है और मैंने साथ में ही आलू इसके काट लिए हैं। और गोभी के जो हरे हरे पत्ते होते हैं ना, वो जो डंठल होता है, जो जो सॉफ्ट होते हैं, मैंने वो भी काट लिए हैं सारे। ये देखिए, जो मोटे डंठल होते हैं वो नहीं काटने, जो सॉफ्ट होते हैं पतले पतले से वो काट लेने हैं। और इसके साथ आलू काट लेना है हमें। और आप आलू गोभी अलग काटना चाहते हैं तो काट सकते हैं। इन दोनों को काट के अच्छे से वॉश कर लें। मैंने यहाँ पर वॉश कर लिया है। अब मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज काट ली है और पाँच से छः लहसुन के टुकड़े बारीक बारीक काट लिए हैं यहाँ पर। अब मैंने कुछ मसाले लिए हैं, जैसे कि वन टीस्पून लिए है मैंने रेड चिली पाउडर, टू टीस्पून ले लिया मैंने धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, और मैंने ली है वन टीस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से ना फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, इसलिए मैं कसूरी मेथी ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने तेल डाल लिया है। तेल को मैं अच्छे से थोड़ा गर्म कर लूँगी, फिर इसमें ज़ीरा ऐड करूँगी। वन टीस्पून मैं इसमें ज़ीरा डाल रही हूँ और इसको अच्छे से ब्राउन कर लूँगी। फिर मैं इसमें प्याज और लहसुन जो मैंने काट रखा था वो डाल दूँगी। अब प्याज और लहसुन को अच्छे से गोल्डन कर लें, तब तक ये गोल्डन ना हो, इनको फ्राई करते रहें। और जब तक इनका कलर आए जब तक इसको फ्राई कर लें अच्छे से। और आप है ना इसको चम्मच चलाते रहें ताकि ये जल नहीं जाए। पहले हमें प्याज को गोल्डन कर लेना है तभी डालनी है गोभी, वरना अगर आप ऐसे डाल देंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। गोल्डन करके जब टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए यहाँ पर इसका कलर चेंज हो गया है। अब मैं इसमें गोभी डाल दूँगी। तो यहाँ पर मैंने गोभी जो मैंने काट रखी थी वो डाल दूँगी इसमें और इसको काफ़ी देर तक फ्राई कर लूँगी गोभी को। यहाँ पर आपको गोभी को अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक आपको दिखे ये फिफ्टी परसेंट कुक ना हुई हो। जब आपको दिखे ये फिफ्टी परसेंट कुक हो गई है तो इसको इसमें मसाले ऐड कर दें, लेकिन अभी हमारी नहीं पकी है तो इसको हम फ्राई करते रहेंगे। और इससे ना टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और हम विदाउट वाटर के बना रहे हैं इसको, इसलिए हमें इसको ज़्यादा फ्राई करना है ताकि ये तेल में पक जाए अच्छे से। फिर हम इसको थोड़ी देर तक भाप में पका लें। अब देखिए यहाँ पर ये अच्छे से थोड़ी पक चुकी है। अब मैं इसमें पहले नमक डालूँगी। नमक डाल के थोड़ा सा इसको पकाऊंगी, क्योंकि नमक से है ना थोड़ा जो होता है सब्ज़ी गल जाती है, इसलिए मैं इसको थोड़ा नमक डाल के पकाऊंगी। इसमें आप हींग भी डाल सकते हैं अगर आपको हींग पसंद है। गोभी में हींग डलती है, अगर आप डालना चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये अच्छे से पक गई है, फिफ्टी परसेंट तक कुक हो चुकी है। अब जो है मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी जो मैंने पहले ही आपको दिखा दिए हैं। तो सबसे पहले ले रही हूँ मैं यहाँ पर धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डाल दूँगी मैं।
इनका मेजरमेंट मसालों का मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। अब मैं यहाँ पर हल्दी ले लूँगी, हल्दी डाल दूँगी। अब इसमें डालूँगी मैं रेड चिली पाउडर, क्योंकि हमने अभी तक कोई मिर्च ऐड नहीं करी है तो रेड चिली पाउडर इसलिए ज़्यादा डलेगा। और मैं आगे भी मतलब हरी मिर्च ऐड नहीं करना हमें, बस मैं इन्हीं मसालों में बनाऊँगी। फिर मैं यहाँ पर डालूँगी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से ना इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा। कसूरी मेथी किस सामान में पड़ जाती है तो उसकी खुशबू और उसका जो फ्लेवर है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आता है। तो यहाँ पर मैं इसलिए कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ, आप भी ज़रूर ऐड करें कसूरी मेथी को। फिर इन सब चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लें ताकि ये मसाले जो ऑयल है गोभी में अच्छे से मिक्स हो जाएँ और इनका फ्लेवर अच्छे से आ जाए इसमें, और हमने जो नमक डाला है वो भी अच्छे से मिक्स हो। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब मैं इस पर ढक्कन ढक दूँगी। ढक्कन ढक के इसको मैं पका लूँगी। पकाना हमें दस से बारह मिनट तक है इसको, ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। इसका जो मसालों का कच्चापन है वो अच्छे से निकल जाए और अभी हमारी गोभी गली भी नहीं है, वो भी अच्छे से गल जाए, कच्ची है अभी। तो यहाँ पर मैं चिली फ्लेक्स ऐड कर दे रही हूँ वन टीस्पून। अगर आपको डालना है तो आप डाल दें, वरना ये ऑप्शनल है। इससे है ना थोड़ा सा देखने में अच्छी लगेगी गोभी। और फिर नेक्स्ट मैंने ये ऐड किया है भुना ज़ीरा पाउडर। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें गरम मसाला ऐड कर दें थोड़ा सा। अब इन सब मसालों को डालने के बाद मैं इसमें चम्मच चला दूँगी। चम्मच चलाने के बाद मैं इसमें ढक्कन ढक दूँगी। ढक्कन ढकने के बाद हम इसको पाँच से छः मिनट और कुक करेंगे ताकि जो गोभी हमारी कच्ची है वो सही से गल जाए। इसको कुक करने के बाद अब मैंने देखिए यहाँ पर ढक्कन हटा दिया और ये अच्छे से गल गई है। अब मैं यहाँ पर धनिया ऐड कर रही हूँ। धनिया हमें ज़्यादा से ऐड कर देना है, इससे कलर और फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छा आएगा। और धनिया ऐड करके मैं इन सब चीज़ों को मिक्स कर दूँगी। इसको मीडियम आंच पे दो से तीन मिनट पका लूँगी। और देखिए यहाँ पर हमारी गोभी जो है रेडी हो चुकी है और इसका जो कलर और फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आया दोनों। और देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ, एकदम अच्छे से गोभी बनी हमारी खिली खिली और बहुत ही मज़े की लग रही है खाने में भी। तो अगर आप भी गोभी बना रहे हो तो इस Recipe को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही मज़े की बन के तैयार होती है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें और मेरी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं कुछ नई वीडियोस में कुछ New आइडियाज़ के साथ।